हाई फ्रेंज मेरे नाह में प्रतिभा और आप सब कस्वागत है प्रैट्स केचन में आज हम बनाएंगे एक रेक्वेस्टेड रेसिपी चिकन की रेसिपी है दोस्तों लेमन चिकन बड़ा ही क्रीमी होता है बड़ा ही रिच होता है इसमें जो नीम्बू का फ्लेवर है वो ब गोईंगे अगर आप इसको ठंडे पानी में भी गोईंगे तो इसको ज्यादा देर के लिए भी बोना पड़ेगा गरम पानी से काम जल्दी हो जाता है दोस्तों इसको अच्छे से पीस लेंगे मैंने थोड़ा सा पानी निकाल दिया है लगभग एक चौथाई कब पानी र लेशन का पेस्ट और चोटा चमच मैंने जीरा पाउडर डाल दिया है बुना हुआ जीरा पाउडर है यह नमक डाल रही हूं स्वाद के अनुसार और नीम्बू का जूस निचोड़ दिया है मैंने एक नीमबू का जूस हम इसमें अभी निचोड़ेंगे और बाद में हम उपर से एंड में यहाँ पर मैं बादाम और काजू का पेस्ट भी इसमें अभी एड़ कर रही हूं इन सभी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसमें हम चिकन आड़ कर लेंगे यहाँ पर मैंने एक किलो चिकन लिया है इसको हम अच्छे से चिकन अब मैरीनेट हो गया है, अब यहाँ पर मैने एक वोक लिया है, वोक में थोड़ा सब सब्सक्राइब ताकि हमारे जो बटर है वो जले ना, इसके बाद मैंने एक बड़ा चम्मच मक्षन का डाल दिया है, साथ के साथ डाल दियें, चार हरी मिर्चें स्लिट कर गे, मिक्स करेंगे और मिक्स करके इसको तब तक कुप करेंगे जब तक इसमें एक बॉयल ना जाए इसको मीडियूम फ्लेम पर ही रखेंगे यह देखे दोस्तों पाँची मिनट में अच्छा बॉयल आने लगा है अब मैं इसको आराम से ठब कर लगवग 20-25 मिनट तक कुप करू जिसमें सबसे पहले मैं लेमन जेस्ट टाल रही हूँ दोस्तों लेमन जेस्ट ब्रेट करते समय इसका ध्यान रखें कि वाइट पार्ट बिल्कुल भी ना जाए ग्रेवी में पर ना ग्रेवी जो है वो कड़वी हो जाएगी उसके बाद यहाँ पर एक बड़ा चमच मैंन करने के पहले गैस को मैं इसमें दो बड़े चमच जितना नीम्बू का जूस टाल रही हूँ लेमन चिकन जो है खटा तो हो ना ही चाहिए उसके बाद यहाँ पर मैं फाइनली इसमें आड़ कर रहे हूँ तीन बड़े चमच क्रीम का क्रीम को भी अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस की फ्रेम को कर देंगे बन इसको कर लेंगे सर्व और दोस्तों इसको बनाए इसको किसी भी रोटी पराठे पूरी नान के साथ खाएं बहुत ही टेस्टी लगता है लेमन का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आते है बड़ा ही क्रीमी लगता है यह बहुत ही टे उन्में